हेलो दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है भिन्न का गुना एवं भाग। तो हमारे पास दो तरह के क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, पहले गुना है उसके बाद भाग है, दूसरे में पहले भाग है उसके बाद गुना है। तो चलिए इन दोनों क्वेश्चन को पहले सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि एक रूल होता है जिसे हम लोग कहते हैं बोडमास, यानी कि B O D M A S. BODMAS एक तरह का सरलीकरण का नियम है और इसी नियम से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो संक्षेप में इस नियम को पहले समझिए। यहाँ जो बी है इसका मतलब है ब्रैकेट, यानी कि जो कोष्ठ होता है इस तरह का, इस तरह का, इस तरह का सब ब्रैकेट होता है। तो पहले हम लोग ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं और वो से होता है ऑफ मतलब कि गुना, फिर होता है डी का मतलब डिवीजन यानी कि भाग, फिर एम का मतलब गुना यानी कि Multiplication, फिर ए से मतलब एड मतलब जोड़, फिर एस मतलब सब्ट्रैक्शन मतलब घटाव। तो इस नियम से पता चलता है कि पहले हम लोग डिवीजन यानी कि भाग को सॉल्व करते हैं, उसके बाद हम लोग गुना को सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए पहले गुना है उसके बाद भाग है, तो इसका मतलब पहले हम लोग भाग को सॉल्व करेंगे यानी कि ये वाला पार्ट को सॉल्व करेंगे, क्योंकि पंद्रह बटे चार को हमें भागा देना है तीन बटे इक्कीस से। तो पहले हम लोग भाग को सॉल्व करेंगे उसके बाद गुना सॉल्व करेंगे। तो इसमें क्या हो जाएगा, सबसे पहले आप गुना में जो पार्ट है उसे सेम लिखिए, यानी कि बारह बटा सात को एज it is लिख देना है, जो है सो लिख देना है। उसके बाद गुना का साइन है तो गुना रहने दीजिए। अब यहाँ पंद्रह बटा चार को भागा देना है तीन बटा इक्कीस से, तो पंद्रह बटा चार भी लिखिए। उसके बाद को जो ऑपरेशन है उसे क्या करना है, हम लोग भाग को गुना में कन्वर्ट कर देंगे इस तरह से, और जो संख्या यानी कि अंश में जो संख्या है उसे नीचे ले आएंगे और जो हर में इक्कीस है उसे ऊपर ले जाएंगे इस तरह से। यहाँ तीन ऊपर में है तो तीन को नीचे ले आएंगे और इक्कीस नीचे है तो उस इक्कीस को ऊपर ले जाएंगे। अब देखिए यहाँ एक तरह से तीनों गुना में चेंज हो गया है। अब इसको आसानी से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, चेक करना है कि कहीं कोई संख्या कट रहा है या नहीं। तो चेक करने का पहला नियम होता है कि ऊपर नीचे चेक कीजिए, उसके बाद क्रॉस चेक कीजिए। तो ऊपर नीचे चेक करेंगे, देखिए बारह और सात में कोई संख्या नहीं कट रहा है, फिर बारह और चार में तो देखिए क्रॉस में कट रहा है, तो चार से बारह को काटेंगे तो तीन बार में कट जाएगा इस प्रकार से। फिर देखिए क्रॉस में चेक कीजिए, तीन और तीन यानी कि एक दूसरे से कट जाएगा। अब हमारे पास यहाँ देखिए सात ऊपर में इक्कीस है, यहाँ भी कट जाएगा तीन बार में, क्योंकि सात तिया इक्कीस होता है। अब हमारे पास नीचे कोई संख्या नहीं बची हुई है, तो सिर्फ ऊपर संख्या बची हुई है और ऊपर पंद्रह और तीन है, यानी कि इसके बीच के गुना साइन है, तो पंद्रह गुना तीन हो जाएगा, जिसका रिजल्ट पैंतालीस हो जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन का हमें आंसर मिल चुका है जो पैंतालीस है। अब हमें सेकेंड क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो देखिए हमें जानते हैं कि सबसे पहले हम भागों को सॉल्व करते हैं यानी कि डिवीजन को सॉल्व करते हैं, उसके बाद गुना को सॉल्व करते हैं। तो पहले हम लोग भाग को सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ देखिए छः बटा सात को भागा देना है पाँच बटा तीन से, तो क्या करेंगे, छः बटा सात को सेम लिखिए और पाँच बटा तीन है भागा में, तो यह भाग को पहले गुना में चेंज करेंगे, यानी कि गुना में चेंज कर देंगे। उसके बाद जो संख्या ऊपर में है उसे नीचे लिखेंगे और जो संख्या नीचे उसे ऊपर लिखेंगे। तो पाँच ऊपर है तो पाँच नीचे लिखेंगे और तीन नीचे है तो तीन ऊपर लिखेंगे। फिर से यहाँ गुना है तो गुना लिखिए, दो बटा पाँच है, दो बटा पाँच। तो सेम यह भी एक तरह से भिन्न का गुना बन चुका है। अब इसको हम लोग काटने की कोशिश करेंगे। तो देखिए ऊपर नीचे चेक कीजिए, कुछ नहीं कट रहा है। क्रॉस चेक कीजिए, छः पाँच नहीं कट रहा है, फिर इसी तरह छः पाँच नहीं कट रहा है। अब इस तरह क्रॉस क्रॉस चेक कीजिए, यहाँ भी कुछ नहीं कट रहा है। तो इसका मतलब है कि नीचे और ऊपर कुछ नहीं कट रहा है, तो हम लोग डायरेक्ट इन तीनों को गुना करेंगे ऊपर ऊपर और नीचे नीचे इन तीनों को गुना करेंगे। तो क्या हो जाएगा देखिए, छः तीन अठारह दूना छत्तीस यानी कि थर्टी सिक्स, और नीचे जो हो जाएगा पाँच सात इंटू पाँच यानी पैंतीस, पैंतीस और को पाँच से गुना करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ पचहत्तर यानी कि छत्तीस बटा एक सौ पचहत्तर। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो चुका है इस क्वेश्चन का। अगर आपके मन में सवाल उठ रहा है कि हम लोग भागा को गुना में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो एक और तरीका है इसे समझने का, ध्यान से समझिए। देखिए हमें सबसे पहले जानते हैं कि हमें पहले भागा को सॉल्व करना होता है, उसके बाद गुना। तो गुना में जो चीज़ है बारह बटा सात, उसे सेम लिखिए और फिर से गुना का साइन है यहाँ। अब हमें पंद्रह बटे चार को भागा देना है तीन बटे इक्कीस से, तो इसका मतलब है कि पंद्रह बटा चार को भागा देना है तीन बटा इक्कीस से। अब हमें क्या करना है, बारह बटा सात को जैसे है वैसे लिख दीजिए। ये एक तरह से भिन्न का गुना बन चुका है। इसमें क्या होता है कि नीचे की जो संख्या है यानी इक्कीस जो है सो पंद्रह के साथ गुना हो जाएगा और तीन है सो चार के साथ गुना हो जाएगा। कैसे, देखिए इसे गुना का साइन यहाँ है तो यहाँ गुना का साइन लिखेंगे। उसके बाद पंद्रह बटा चार और गुना में पंद्रह के साथ इक्कीस हो जाएगा और नीचे तीन हो जाएगा चार के साथ गुना, इस प्रकार से। तो ये होता है तरीका एक अलग एंगल से समझने का। अब सेम पैटर्न यहाँ मिल चुका है। अब फिर से इसे काट सकते हैं आप, चार से बारह को तीन बार में, तीन और तीन कट जाएगा, फिर सात से इक्कीस को तीन बार में, पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी कि हमें सेम आंसर मिल रहा है। तो दोनों तरीके से हम लोग भिन्न का गुना में भाग सीख चुके हैं। तो अगर आपको मेथड समझ में आता है, वीडियो पसंद आता है, वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हम इसी तरह का वीडियो बनाते रहते हैं जो आपके काम का हो। Thank you.